Good afternoon everyone, आप सभी का स्वागत है Competition Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं अभिषेक गौरहा और मैं होने वाला हूं आप सभी के लिए current affairs का कंपेनियन। बहुत टाइम से स्टूडेंट्स का ये रिक्वेस्ट आ रहा था कि वो स्टैटिक पोर्शन को पढ़ने में इतने ज़्यादा बिजी हो जा रहे हैं कि वो current affairs को डील कंटिन्यूसली नहीं कर पा रहे हैं, जिसके कारण वो अपने एग्जाम्स में एक्सीलेंट परफॉर्मेंस नहीं दे पा रहे हैं। कहीं ना कहीं वो अपने उस ऑप्टिमम परफॉर्मेंस से थोड़ा चूक जा रहे हैं। वो सारी चीज़ों को देखते हुए हमने एक पूरी सीरीज current affairs को डेडिकेट करने का एक निर्णय लिया है और इस सीरीज में हम कवर करने वाले हैं छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग एवं व्यापम द्वारा कंडक्ट किए जाने वाले जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं उसमें जो कुछ भी current affairs आपको लगेगा, चाहे वो राष्ट्रीय हो, अंतर्राष्ट्रीय हो, चाहे वो राजकीय हो या फिर स्टेट संबंधित current affairs, नेशनल संबंधित current affairs और इंटरनेशनल संबंधित current affairs, इन सभी का हमने एक सीरीज शुरू करने का निर्णय लिया है जिसमें हम आप सभी के सामने उपस्थित होंगे मंडे टू थर्सडे दोपहर के तीन बजे। मंडे को हम आप सभी के सामने लेकर के आएंगे छत्तीसगढ़ के current affairs, जो सब्जेक्टिव वे में हम पहले डील करेंगे, हम समझेंगे कि आखिर एक्चुअली में चल क्या रहा है। ट्यूसडे को हम उसी छत्तीसगढ़ के सब्जेक्ट सब्जेक्टिव पोर्शन को लेकर के उसमें एमसीक्यू डील करेंगे कि जो चल रहा है उसके ऊपर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हम किस तरीके से क्वेश्चन प्रिपेयर कर सकते हैं। इसके बाद वेडनेसडे को हम नेशनल और इंटरनेशनल current affairs आपके सामने लेकर के आएंगे और उसी तर्ज पर थर्सडे को दोपहर को तीन बजे हम उन नेशनल और इंटरनेशनल current affairs से बनने वाले जो एमसीक्यूज होंगे उनको डील करेंगे आपके सामने। आज हम अपने वीडियो का सबसे पहला संस्करण लेकर के आ रहे हैं क्योंकि आज है आपका वेडनेसडे, तो हम शुरू कर रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल current affairs से। ये जो हमारा पूरा current affairs की सीरीज होगी इसका फॉर्मेट होगा वीकली, मतलब वीकली बेसिस पर हम ये देखेंगे कि राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय एवं राजकीय स्तर पर कौन-कौन सी घटनाएं हो रही हैं, कौन सी घटनाएं आपके लिए एग्जाम उपयोगी हैं, परीक्षा उपयोगी हैं और कौन सी घटनाओं से हम एमसीक्यूज बना सकते हैं, ये सारी चीजों को देखा जाएगा, है ना। तो सो आज शुरू करते हैं। हमारा सबसे पहला वीडियो रहेगा आपका नेशनल और इंटरनेशनल current affairs पर। कल जब हम आपके सामने उपस्थित होंगे तब हम इसी के ऊपर में आज जो पढ़ेंगे उसका ही हम क्या करेंगे, एमसीक्यू सॉल्व करेंगे। तो आप सभी से अनुरोध रहेगा कि आप लोग पहले इस वीडियो को पूरा देखेंगे, उसके बाद ही हमारे एमसीक्यू सेशन में आ, आप वापस आएंगे, है ना। तब जाकर के आप लोगों को अच्छे से सब कुछ समझ में आएगा। तो सबसे पहले देखते हैं कि हमारे पास में इस हफ्ते क्या इंपॉर्टेंट है, है ना। अब हम एक एक करके देखते चलते हैं कि आखिर हम सबसे पहले ये देख लेते हैं कि हम पढ़ने क्या वाले हैं इस हफ्ते। तो सबसे पहले हमारे पास में आ गया centre for world university rankings. तो ये सेंटर फॉर वर्ल्ड यूनिवर्सिटीज की एक रैंकिंग जारी हुई है, इसके बारे में हम आज देखेंगे। इसके बाद में हम देखेंगे changing employment dynamics in India, यानी कि भारत में रोजगार के बदलते स्वरूपों को देखेंगे। इसके बाद में हम देखेंगे UNESCO memory of the world Asia Pacific register, ये क्या है, अमेरिका, <clears throat> विश्व की यूनेस्को स्मृति एशिया पैसिफिक रजिस्टर, इसके बारे में हम देखेंगे। और चौथा हम देखेंगे China becomes top trading partner of India leaving behind America. मतलब हमारा क्या बन गया है, अमेरिका को पीछे छोड़कर चाइना भारत का शीर्ष व्यापारिक भागीदार बन गया है, इसके बारे में देखेंगे। फिर हम कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स देखेंगे जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट होंगे, जैसे कि एनएसएसओ ने हाल ही में एक आपका एम्प्लॉयमेंट और अनएम्प्लॉयमेंट का रिपोर्ट जारी किया है, अनएम्प्लॉयमेंट का रिपोर्ट जारी किया है, उसको हम देख लेंगे। उसके बाद में हम देखेंगे वर्क ट्रेंड रिपोर्ट या फिर एनएसएसओ द्वारा जो रोजगार त्रैमासिक रिपोर्ट होती है उसको देखेंगे। इसके बाद में हम देखेंगे कार्य प्रवृत्ति रिपोर्ट, यानी कि ये माइक्रोसॉफ्ट और लिंक्डइन द्वारा संयुक्त रूप से निकाला गया रिपोर्ट है, इसको भी हम देखेंगे। देखते हैं आगे क्या है, अभी हम सिर्फ देख रहे हैं कि हम आज क्या क्या पढ़ने वाले हैं। इसके बाद में हमारे पास कुछ चर्चित व्यक्ति होंगे, उनके बारे में हम पढ़ेंगे। उसके बाद में हम देखेंगे कुछ ऐसे प्लेसेस जो क्या होंगे हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं या फिर हमारे इस हफ्ते के current affairs में कंटिन्यूअसली बने रहे हैं, है ना। तो आइए शुरू करते हैं। और ये जो हमारे वीडियोस होंगे ये हिंदी इंग्लिश दोनों में होंगे, ताकि किसी भी प्रकार के स्टूडेंट्स को कोई भी दिक्कत ना हो। इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स इंग्लिश मीडियम में कोप करते रहें और हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हिंदी मीडियम में हमारे साथ बने रहें, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं हमारा क्या, centre for world university ranking. मतलब हाल ही में पूरी दुनिया के जो यूनिवर्सिटीज हैं उनको रैंकिंग जारी करने वाली एक संस्थान है जिसका नाम है सेंटर फॉर वर्ल्ड यूनिवर्सिटीज, है ना। सेंटर फॉर वर्ल्ड यूनिवर्सिटीज, इसने अपनी रैंकिंग जारी की है जो दुनिया के 2000 बेस्ट यूनिवर्सिटीज को यूनिवर, यूनिवर्सिटीज को अपनी लिस्ट में शामिल किया है। तो हम ये देख लेते हैं कि इसके लिए हमारे लिए क्या क्या इंपॉर्टेंट है। पूरी दुनिया की अगर हम बात करें वर्ल्ड की, तो जो सबसे शीर्ष यूनिवर्सिटी है वो है आपकी हार्वर्ड यूनिवर्सिटी, दूसरे नंबर पर है स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी और तीसरे नंबर पर है कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी या फिर यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज। हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये इसलिए हो जाता है क्योंकि ये जो आपकी लिस्ट है 2000 शीर्षस्थ विश्वविद्यालयों की, उसमें भारत के 62 संस्थानों को क्या मिली है, जगह मिली है, जिसमें सबसे ऊपर है कौन, आईआईएम अहमदाबाद या फिर Indian Institute of Management Ahmedabad. ये आपके इंडिया के सबसे बेस्ट यूनिवर्सिटी हो गए हैं क्योंकि ये कहां पर शामिल है, आपके सेंटर फॉर वर्ल्ड यूनिवर्सिटीज की 2000 सबसे महत्वपूर्ण विश्वविद्यालयों में से एक है ना। और इनका ओवरऑल रैंक क्या है उस लिस्ट में, ये है 410वें नंबर पर। पिछले साल ये थे 419 रैंक पर, है ना। तो भारत में जो शीर्ष है वो कौन हो गया? I M I I M Ahmedabad. और इसका समग्र रैंकिंग क्या है? 410वीं। पिछले साल ये कौन से रैंक पे था? 419वीं। मतलब इसने कितने रैंक का अपग्रेडेशन किया है? तो 9 रैंक्स ये क्या हो गया है, आगे बढ़ गया है, मतलब इसने अच्छा परफॉर्म किया है। तो टोटल हमारे ओवरऑल परफॉर्मेंस क्या रहा हमारे इंडियन इंस्टीट्यूट्स का? तो चौसठ हमारे इंस्टीट्यूट्स हैं इंडिया से जिन्होंने इस लिस्ट में क्या किया है, अपनी जगह बनाई है। इसमें से जो इकतीस हैं, इकतीस जो संस्थानें हैं इनके रैंक में सुधार हुआ है, जबकि जो तैंतीस संस्थान बच रहे हैं उन संस्थान की हालत खस्ता हो गई है, या फिर ये बोला जाए कि उनका रैंक कहीं ना कहीं पिछड़ गया है। ठीक है, आगे चलते हैं, हम थोड़ा सा देख लेते हैं centre for world universities ranking के बारे में। इनका जो हेड क्वार्टर है या फिर मुख्यालय है ये है यूएई, यानी कि यूनाइटेड अरब एमिराट्स। ये 2016 से इनका क्या बन गया है, हेडक्वार्टर। इसके पहले कोई और था जिससे हमको कोई मतलब नहीं है, क्योंकि हमको हाल फिलहाल में जानना है कि अभी इसका हेडक्वार्टर कौन सा है। ये सारी जो मैं आपको बातें बता रहा हूँ, एक एक बातें आप लोगों के लिए एग्जाम उपयोगी हैं, परीक्षा उपयोगी हैं। इन्हीं पर बेस्ड लेकर के हम क्या आएंगे, एमसीक्यू सीरीज। तो बिल्कुल ध्यान से ये सारी चीजों को देखते हुए चलेंगे। 2012 से ही इन्होंने क्या कर दिया है, वैश्विक विश्वविद्यालयों की अकादमिक रैंकिंग प्रकाशित करना शुरू किया है। और ये करते हैं चार क्राइटेरियाज पर बेस्ड। इन्होंने चार क्राइटेरियाज पे बेस्ड करके ही यूनिवर्सिटीज का क्या किया है, समग्र मूल्यांकन किया है। सबसे पहले है क्वालिटी ऑफ एजुकेशन या फिर शिक्षा की गुणवत्ता। दूसरा है आपका एम्प्लॉयबिलिटी या फिर रोजगार की योग्यता कितनी उत्पन्न की जा पा रही है। तीसरा है क्वालिटी ऑफ फैकल्टी, मतलब संकाय की गुणवत्ता या फिर ये बोला जाए कि वहां के टीचर्स की क्या गुणवत्ता है उसके ऊपर। और चौथा है अनुसंधान, क्या उस इंस्टीट्यूट में अनुसंधान होते हैं नहीं होते हैं, किस स्तर के होते हैं। ये सारे ये चार क्राइटेरियाज पर डिपेंड करता है क्या ये जो आपका centre for world university ranking है उसमें 2000 यूनिवर्सिटीज का मूल्यांकन। आगे चलते हैं, changing employment dynamics in India, Bharat में रोजगार की बदलती दशा या फिर स्वरूप। तो आखिर ये है क्या? भारत में तकनीकी नौकरियों में भारी वृद्धि हुई है, मतलब टेक्निकल जॉब्स जो हैं, टेक जॉब्स जो हैं, उनमें इंडिया में हाल फिलहाल में बहुत एक बूस्ट देखने को मिला है। और ये बूस्ट इतना है कि ये 900% increase of analytical jobs in six months itself from last October to March 2024, यानी कि पिछले साल की अक्टूबर से लेकर के 2024 के मार्च तक में 900 गुना एनालिटिकल जॉब्स में क्या हुई है, वृद्धि हुई है, 900% वृद्धि हुई है। तो ये हमारे लिए एक बहुत ही जबरदस्त न्यूज है हमारे इंडिया के जितने भी रोजगार सीकिंग या फिर एम्प्लॉयमेंट सीकिंग जो लोग हैं उनके लिए, है ना। अब इसका कारण क्या रहा, reasons for this particular increase या फिर इतने वृद्धि की कारण क्या है? तो देश में बिग डेटा, क्लाउड कंप्यूटिंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मांग में वृद्धि। तो जो बिग डेटा है, क्लाउड कंप्यूटिंग है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, इन सभी की जो डिमांड बढ़ रही है कंटिन्यूअसली हमारे देश में, उसके कारण ये जो 900% का इंक्रीज हमको देखने मिल रहा है, ये है इसका कारण। ठीक है, इसके बाद में देखते हैं कुछ स्पेशल तथ्य इसके। मैक्सिमम जो डिमांड है वो तीन आईटी सेक्टर्स में है। आईटी सेक्टर्स में भी आपको पता है बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज रहते हैं, वेब डिजाइनिंग से लेकर के क्लाउड कंप्यूटिंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तक के इसमें ऑप्शंस होते हैं। लेकिन जो सर्वाधिक इंक्रीज हुआ है वो किसमें हुआ है ये हम देख लेते हैं। एक हुआ है एनालिटिक्स में, या फिर इसको हम बोलते हैं क्या, एनालिटिक्स, और इसमें हुआ है दो सौ छप्पन प्रतिशत की वृद्धि हुई है। दूसरा इसी सीरीज में रहा है साइबर सिक्योरिटी एक्सपर्ट या फिर साइबर सुरक्षा विशेषज्ञों की मांग बहुत ज्यादा बढ़ गई है, और ये कितने प्रतिशत बढ़ गई है, दो सौ पंद्रह प्रतिशत बढ़ गई है। और तीसरा है क्लाउड कंप्यूटिंग, जिसमें सोलह प्रतिशत की वृद्धि की जा रही है, या फिर जिसमें सोलह प्रतिशत की वृद्धि हुई है क्लाउड कंप्यूटिंग के क्षेत्र में आपके रोजगार की या फिर मांग की, है ना। तो अब जो हमारा इंडिया है वो ट्रेडिशनल जो काम थे उनको छोड़ करके कहीं ना कहीं अब सर्विस सेक्टर की ओर बढ़ रहा है, है ना। हमारा जो प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी सेक्टर का रोजगार देने का एक ट्रेंड होता है, उसी से ही पता चलता है कि एक देश कितना विकसित है या विकासशील है या अंडर डेवलप्ड है, है ना, या फिर अभी विकसित नहीं हुआ है। तो हम जानते हैं कि अगर प्राइमरी सेक्टर में सर्वाधिक रोजगार मिलता है मतलब वो देश क्या है, अंडर डेवलप्ड कहलाता है। सेकेंडरी सेक्टर में अगर सर्वाधिक रोजगार मिलता है, सेकेंडरी सेक्टर इसमें अगर सर्वाधिक आपका रोजगार मिलता है, यानी कि ये होता है मैन्युफैक्चरिंग, प्राइमरी सेक्टर होता है आपका कृषि संबंधित, सेकेंडरी सेक्टर या फिर द्वितीय क्षेत्र होता है आपका क्या, मैन्युफैक्चरिंग का या फिर उद्योग का, और तृतीय क्षेत्र होता है, तृतीय क्षेत्र टर्शियरी सेक्टर होता है आपके सर्विस सेक्टर का, है ना। तो ऐसा माना जाता है अगर आप प्राइमरी सेक्टर में सबसे ज्यादा रोजगार मिल रहा है देश में, मतलब वो देश क्या है, अंडर डेवलप्ड है। अगर सेकेंडरी सेक्टर में सर्वाधिक रोजगार मिल रहा है मतलब वो देश डेवलपिंग है या फिर विकासशील है। और टर्शियरी सेक्टर में सर्वाधिक रोजगार मिल रहा है, इसका मतलब क्या होता है, वो देश विकसित हो चुका है। हालांकि हमारे भारत देश में स्थितियां कुछ अलग हैं, हमारे जीडीपी में सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन होता है टर्शियरी सेक्टर का, लेकिन हमारे जो सर्वाधिक कार्य बल है जो लगा हुआ है, श्रम बल लगा हुआ है, वो कहाँ लगा हुआ है, प्राइमरी सेक्टर में। लेकिन फिर भी हम कहलाते हैं क्या, विकासशील। तो ये थोड़ा सा ये पूरे विश्व का एकमात्र ऐसा आपका आ, देश है जहां पर ये परिस्थितियां हैं, है ना। तो आगे चलते हैं। फिलहाल हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, कि हमारे जो आईटी सेक्टर है उनमें क्या बढ़ रही है, कंटिन्यूअसली मांग बढ़ती जा रही है। आप लोगों को जरूरत है बस आप अपना स्किल डेवलपमेंट करें और वर्क फ्रॉम होम या फिर वर्क फ्रॉम द सिटीज करें और इन जॉब्स को जल्दी से जल्दी अपने अंडर में ले लें, है ना। अब आगे चलते हैं, एनुअल डिजिटल रिपोर्ट 2024, इसी से ही संबंधित एक और रिपोर्ट है हमारे पास में जिसको हम बोल रहे हैं क्या, डिजिटल कौशल पर वार्षिक रिपोर्ट। अब इसमें क्या बोला जा रहा है, जो टोटल टेक्निकल एम्प्लॉयमेंट है उसमें more than nine, uh, sixty six percent demand was concentrated in five core sectors. मतलब क्या बोला जा रहा है, जो टेक्निकल जॉब्स हैं उनमें अगर छियासठ प्रतिशत जो डिमांड है, टोटल डिमांड की अगर हम बात करें तो छियासठ प्रतिशत डिमांड पांच सेक्टर्स में ही क्या हो गई है, कॉन्सेंट्रेट होकर के रह गई है। और ये कौन कौन से हैं, एक तो विकास है या फिर डेवलपमेंट का, दूसरा है आपका ईआरपी जिसको हम बोलते हैं एंटरप्राइज रिसोर्स प्लानिंग, तीसरा है आपका टेस्टिंग, चौथा डिजाइनिंग और पांचवा क्या है, engineering and networking, engineering and networking. तो ये पांच आपके ऐसे टेक्निकल जॉब्स हैं जो ओवरऑल जितना भी डिमांड है, ओवरऑल जो श्रम बल का डिमांड है टेक्निकल एम्प्लॉयमेंट के लिए, उनमें से ये पांच जो क्षेत्र हैं इसी में ही छियासठ प्रतिशत आपका क्या हो गया है, डिमांड कॉन्सेंट्रेट होकर के रह गया है, केंद्रीकृत होकर के रह गया है। ठीक है, अब देख लेते हैं कौन सा सेक्टर है जो सर्वाधिक आपको डिमांड मांग रहा है। ये टेक्निकल जॉब्स की बात हो रही है, टेक्निकल जॉब्स। अब सबसे ज्यादा जो परसेंटेज है वो इक्यावन परसेंटेज आपके आईटी कंपनीज आपको क्या कर रही हैं, सबसे ज्यादा टैलेंट का एक्विजिशन कर रही हैं, मतलब सबसे ज्यादा आपके, आप लोगों के टैलेंट का उपयोग कर रही हैं, मतलब सीधी सीधी बात अगर हम करें तो रोजगार आप लोगों को दे रही है। उसके बाद बैंक, फाइनेंस और इंश्योरेंस का जो सेक्टर है वहां पर आपको जॉब मिल रही है। फिर आपको मिलता है ऑटोमोबाइल में, उसके बाद में कंसल्टिंग और फाइनली आपको मिल रहा है प्रोडक्ट्स में, है ना। तो ये डेटा आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि टैलेंट एक्विजिशन अगर आज के डेट में हमारे यहाँ सबसे ज्यादा टेक्निकल जॉब्स में कोई कर रहा है तो वो कौन कर रही है, आईटी कंपनियां कर रही हैं। उसके बाद बैंक कर रहा है, वित्तीय क्षेत्र कर रहे हैं, बीमा के क्षेत्र कर रहे हैं, फिर ऑटोमोबाइल सेक्टर कर रहा है, फिर परामर्श और आखिरी में जो प्रोडक्ट्स का एक पूरा सेक्टर है वो कर रहा है। ठीक है, आगे चलते हैं। UNESCO memory of the world, UNESCO memory of the world, हाल ही में भारत के कुछ आपके प्राचीन ग्रंथ हैं जिनको यूनेस्को ने विश्व धरोहर के रूप में स्वीकार किया है और इसे क्या किया गया है, ये आपके पास में एक रजिस्टर है जिसको क्या बोला जाता है, UNESCO memory of the world Asia Pacific regional register, है ना। तो एशिया पैसिफिक का जो रीजनल रजिस्टर है, यूनेस्को का memory of the world Asia Pacific का रीजनल रजिस्टर, उसमें शामिल कर दिया गया है किसको, आपके तीन भारतीय प्राचीन ग्रंथों को। और ये कौन कौन से ग्रंथ है ये देख लेते हैं हम। सबसे पहला है आपका रामचरितमानस, तुलसीदास कृत रामचरितमानस, जो कि एक महाकाव्य है। सोलहवीं शताब्दी में तुलसीदास द्वारा क्या किया गया है, इसकी रचना की गई है। ये अवधी भाषा में है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब आप लोगों से सवाल यही पूछेगा, रामचरितमानस कौन सी भाषा में लिखी गई थी तुलसीदास द्वारा? तो ये कौन सी भाषा हो गई? अवधी भाषा हो गई। और ये किससे प्रेरित है? तो ये वाल्मीकि द्वारा जो रचित रामायण है उससे प्रेरित है। दूसरा जो हमारा प्राचीन ग्रंथ है उसका नाम है पंचतंत्र। और ये पंचतंत्र का वास्तविक मतलब क्या होता है, लिटरेरी मीनिंग क्या होता है? ये है फाइव ट्रीटीज या फिर पांच संधियां। ये इसका शाब्दिक अर्थ है, है ना, शाब्दिक अर्थ है इसका। लेकिन ये एक्चुअली में क्या है, ये संस्कृत में लिखी हुई है, संस्कृत में लिखी हुई परस्पर संबंधित पशु कथाओं पर एक क्या है, प्राचीन भारतीय संग्रह है। और सबसे पुराना जीवित पंचतंत्र पाठ हमको मिलता है 200 ईसा पूर्व से, मतलब 200 BCE, before common era, जब हमको मिलता है क्या, पंचतंत्र का सबसे पुराना हमको संस्करण देखने को मिलता है। इसके बाद में जो तीसरा ग्रंथ है वो है आपका <clears throat> सहृदय लोक, सहृदय लोकन लोकन, है ना, लोकन द्वारा रचित सहृदय लोकन को भी इसमें शामिल किया गया है। ठीक है, तो आप लोगों से डायरेक्ट क्वेश्चन यही बनेगा कि भाई इनमें से कौन से ऐसे प्राचीन ग्रंथ हैं जिनको यूनेस्को द्वारा memory of the world Asia Pacific regional register में शामिल नहीं किया गया है। तो आपको ये तीन ऑप्शंस दे देगा। ऑप्शन वन आएगा रामचरितमानस, दूसरा आएगा पंचतंत्र, तीसरा आएगा सहृदय लोकन, और चौथे ऑप्शन में आपको महाभारत डाल देगा। फिर आपको चूज करना होगा only one, only one and two, one two three या फिर वन टू थ्री एंड फोर। तो ये तब के केस में आएगा जब आपको ये चूज करना है कि किनको किनको शामिल किया गया है, लेकिन अगर किनको शामिल नहीं किया गया है तो वो आ जाएगा आपका महाभारत, है ना। चलिए आगे देखते हैं, ये सारी चीजों को हम कल अपने एमसीक्यू सीरीज में डील करेंगे। ठीक है, अब ये देख लेते हैं what is what is UNESCO memory of the world Asia Pacific regional register. हो सकता है ये आप लोगों के लिए Mains में भी आ जाए, है ना, तो Mains में इसको पूछेगा तो ये क्या है, the register is formed to collect and preserve rarest documents of the world for upcoming generations. आने वाली पीढ़ी के लिए दुनिया के सबसे दुर्लभ दस्तावेजों को क्या किया जा रहा है, इसको संरक्षण दिया जा रहा है, इकट्ठा किया जा रहा है और संरक्षित किया जा रहा है, ताकि आगे चलकर जो आने वाली पीढ़ी है वो इन सभी को पढ़ सके। ठीक है, अगला जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो क्या है, China becomes top trading partner of India. तो फाइनेंशियल ईयर, वित्तीय वर्ष 2023-24 में भारत और चाइना ने बाईलेटरल जो आपका ट्रेड है, ये आपका वित्तीय वर्ष 2023-24, ठीक है, ये वित्तीय वर्ष 2023-24 जिसकी शुरुआत होगी आपके अप्रैल, फर्स्ट अप्रैल 2023 से लेकर के ये जाएगा आपका थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 तक, है ना। तो ये जो वित्तीय वर्ष है इसमें भारत और चाइना ने द्विपक्षीय आपका व्यापार कितने का किया है, 118.4 बिलियन डॉलर्स का। और वहीं इंडिया और अमेरिका ने कितना किया है, 118.3 बिलियन डॉलर्स का। तो आज तक अमेरिका हुआ करता था हमारा शीर्षस्थ क्या व्यापारिक पार्टनर या फिर व्यापारिक भागीदार, लेकिन इस साल चाइना ने अमेरिका को पीछा छोड़ करके क्या कर दिया है, भारत का सबसे बड़ा क्या बन गया है, ये ट्रेडिंग पार्टनर बन गया है। ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। इसके बाद में हमारा जो अपने एक्सपोर्ट किया है चाइना को, वो भी पिछले साल इंक्रीज हुआ है। हमने जो निर्यात किया है वो 8.7% से वो बढ़ गया है और ये लास्ट ईयर हुआ है, है ना। और ये हम टोटल कितने का निर्यात किए हैं चाइना को, सोलह दशमलव सिक्सटी सेवन बिलियन डॉलर्स का, ठीक है। तो ये हमारे पास कुछ डेटा थे चाइना और इंडिया के ट्रेडिंग संबंधों से संबंधित, ठीक है। इसके बाद में हम देख लेते हैं कुछ रिपोर्ट्स। हमारे पास में कुछ रिपोर्ट्स हैं जो हमारे एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, है ना। तो इनको हम एक नजर देख लेते हैं। सबसे पहला क्या है, NSSO क्वार्टरली अनएम्प्लॉयमेंट रिपोर्ट। तो सबसे पहले आप लोग एनएसएसओ का फुल फॉर्म लिख करके तुरंत मुझे बताएंगे कि ये एनएसएसओ का फुल फॉर्म क्या है, क्योंकि ये पहले कुछ और हुआ करता था, हाल फिलहाल में साल दो साल पहले इसका नाम चेंज किया गया है। तो आप लोग बताएंगे एनएसएसओ का फुल फॉर्म क्या है। तब तक हम लोग अपने रिपोर्ट पे आते हैं। तो in urban areas, in urban areas employment in people of 15 or more years of age was 6.7 in last quarter of financial year 23-24. It was 6.8 same quarter of the previous years, है ना। मतलब ये क्या बोला जा रहा है, जो वित्तीय वर्ष आपका है 23-24 का, जिसकी शुरुआत कब से होगी, फर्स्ट अप्रैल 2023 से लेकर के, अ, 31 मार्च 2024 तक ये वित्तीय वर्ष चलेगा, फाइनेंशियल ईयर चलेगा। इसमें जो आपकी बेरोजगारी है, है ना, वो कम हुई है बताया जा रहा है। और कितनी कम हुई है, तो 6.7 हो गई है, जो पिछले साल कितनी थी, 6.8 थी, ठीक है। ये बताया जा रहा है कि इसमें, इस रिपोर्ट में कि अनएम्प्लॉयमेंट घटी तो है लेकिन कोई बहुत ज्यादा ट्रेजिकली चेंज नहीं हुई है। 6.8 थी पिछले, पिछले साल, मतलब वित्तीय वर्ष 2022-23 में, और इस बार कितनी है, 23-24 में 6.7% रही अनएम्प्लॉयमेंट रेट, ये बताया जा रहा है। अब the unemployment rate also mentioned that unemployment in women of 15 years और more age has decreased from 9.2 in the last quarter of financial year 22-23 to 8.5 in <clears throat> last quarter of financial year 23-24।
अब देखिए बार बार लास्ट क्वार्टर की बात कर रहा है। रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि 15 वर्ष या उससे अधिक उम्र की महिलाओं में रोजगार वित्तीय वर्ष 2022-23 की अंतिम तिमाही में 9.2 प्रतिशत से घटकर वित्तीय वर्ष 2023-24 की अंतिम तिमाही में 8.5 प्रतिशत हो गई है। ये जो आपका 6.7 और 6.8 या बात की जा रही है कि पिछले वर्ष कितनी थी, 6.8 थी, इस वर्ष कितनी हो गई है 6.7। और यहाँ पर महिलाओं की बात करी जा रही है कि 9.8 पिछले वर्ष थी, इस वर्ष हो गई है 8.5। ये बात की जा रही है किसकी, ये बात किया जा रहा है आपका फाइनेंशियल ईयर की या फिर वित्तीय वर्ष की, वित्तीय वर्ष की। और वित्तीय वर्ष में भी क्या, जो आपका अंतिम त्रैमासिक है या फिर लास्ट क्वार्टर है, जो कि होगा आपका कब से कब तक। देखिए शुरुआत अगर हम बात करें, हमने क्या किया है, जब वित्तीय वर्ष की हम बात करते हैं तो इसको हमने चार भागों में बांट दिया है। तो शुरुआत हमारी कब से हो रही है, फर्स्ट अप्रैल से जून, है ना, तो ये जाएगा आपका जून तक, अप्रैल से जून, फिर जून जुलाई से लेकर के सितंबर, अक्टूबर से लेकर के दिसंबर, और फिर जनवरी से लेकर के मार्च तक। <clears throat> ये आपके चार पखवाड़े होते हैं किसमें, किसी भी एक वित्तीय वर्ष में। अब इसके आगे आप सन लगा करके इसको देख सकते हैं। अगर हम वित्तीय वर्ष किसकी बात कर रहे हैं, अगर हम वित्तीय वर्ष 22 और 23 की बात कर रहे हैं तो यहां से यहां तक तो आपका क्या आ गया 2022, और ये हो गया आपका क्या 2023। अप्रैल 2022 से शुरू होकर के मार्च 2023 में खत्म होने वाला जो एक पूरा वर्ष होगा उसको हम बोलते हैं क्या, वित्तीय वर्ष 2022-23। तो हमारे जो डेटा हमको मिले हैं वो किसके मिल रहे हैं फिलहाल, इस जनवरी से लेकर के मार्च तक के, और फाइनेंशियल ईयर आपका 2022 और 23, और फाइनेंशियल ईयर या फिर वित्तीय वर्ष 2023-24 के। मतलब क्या हो गया, इसकी भी अगर हम आखिरी पखवाड़े की बात करें तो वो कब से कब तक हो जाएगा, जनवरी से लेकर के मार्च 2024। तो हमारे पास में जो मेन आपके तथ्यात्मक आए हैं या फिर कंपैरेटिव डेटा आए हैं वो इन दोनों के बीच में आए हैं, जनवरी से मार्च 2023 और जनवरी से मार्च 2024 के बीच में जो हमारी बेरोजगारी की दर घटी है वही ये डेटा बता रहे हैं। दो हज़ार जनवरी से लेकर के मार्च 2023 में कितनी थी? 6.8 प्रतिशत। और जनवरी से लेकर के मार्च 2024 में कितनी है? तो वो है कितनी आपकी? 6.7 प्रतिशत। वही आपकी बात कर रही है, आपके बारे में बात किया जा रहा है क्या, जनवरी से लेकर के मार्च 2024 में कितना कितना रहा है? ये रहा है आपका 8.5, जबकि वही जनवरी से लेकर मार्च 2023 में आपका कितना था? 9.2 प्रतिशत। अगर किसी को ये पूरा फंडा समझ में नहीं आया होगा तो आप कमेंट करके मेरे को बताएंगे, तो फिर मैं एक कोशिश करूंगा कि ये जो पूरा वित्तीय वर्ष का खेल है इसके ऊपर एक अलग से वीडियो ही बना दूं। हालांकि ये सारा कुछ हमारा किसका पार्ट है, ये है हमारा स्टैटिक जीएस का पार्ट, और स्टैटिक जीएस का भी क्लासेस हमारे यहाँ चलती रहती हैं, चाहे आप ई लर्निंग प्लेटफॉर्म पे देखें, यूट्यूब में देखें या फिर हमारे ऑफलाइन क्लासेस में देखें, आपको सारे क्लासेस हमारे यहाँ मिलेंगी, है ना। तो वो सारी चीजों को ज्यादा अच्छे से डील आपके ऑफलाइन क्लासेस में किया जाता है। अब इसके साथ ही एक तो हो गया ओवरऑल हमारा अनएम्प्लॉयमेंट दिया गया है, एक महिला विशेष का दिया गया है बेरोजगारी दर, और तीसरा दिया गया है इसमें लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन, या फिर हम इसको बोलते हैं क्या, <clears throat> श्रम बल भागीदारी। अब ये श्रम बल भागीदारी क्या होती है आगे देखते हैं, फिलहाल आप लोग देख लीजिए। सेम जिसकी क्वार्टर की हम बात कर रहे थे, financial year last quarter of financial year 23-24 में कितनी रही है लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन, मतलब ये रही है 50.2 परसेंट, और आपका महिलाओं में कितनी रही है, 25.46 रही है, है ना। और जो कंपैरेटिव कर रहे थे हम लोग, पिछले वर्ष कितनी रही है, पिछले वित्तीय वर्ष के अंतिम पखवाड़े में कितनी रही थी, तो ये 48.5 ओवरऑल रही थी, और महिलाओं के लिए रही थी कितनी, 22.7 प्रतिशत। अगर ये नहीं क्लियर हो रहा है तो एक स्लाइड और अपन बना देते हैं इसको, ठीक है। यहाँ पे डाल देते हैं फाइनेंशियल ईयर या फिर वित्तीय वर्ष, <clears throat> यहाँ ओवरऑल, यहाँ फीमेल, यही तीन डेटा आए हैं हमारे पास में। अगर हम फाइनेंशियल ईयर कब की बात कर दें, 2022-23 और 23-24, इनके बीच में कंपैरिजन किया जा रहा है, और उसमें भी लास्ट क्वार्टर की बात की जा रही है, अंतिम पखवाड़े की बात की जा रही है। इसका मतलब क्या है, जनवरी से लेकर के मार्च तक की बात की जा रही है। अब आप लोग समझ जाएंगे कि अगर 22-23 वित्तीय वर्ष के जनवरी से मार्च की बात की जा रही है, मतलब वो 2023 के जनवरी से मार्च की बात है, और 23-24 के अंतिम पखवाड़े की बात की जा रही है, मतलब वो 2024 का जनवरी और मार्च है, ठीक है। अब इसमें ओवरऑल क्या बोला जा रहा है, क्या डेटा है हमारे पास में, ओवरऑल 6.8 से घट करके कितनी हो गई है, 6.7 हो गई है। तो ओवरऑल पहले कितनी थी, 6.8 थी, अब कितनी हो गई है, 6.7 हो गई है। महिलाओं में कितनी हो गई है, महिलाओं में कितना कमी आया है, पहले 9.23 अब 8.5 हो गया है, 9.2 और यहाँ से आ गया 8.5। इसके बाद में लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन भी बोल रहा है, यहाँ पर लिख लेते हैं इसको, लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेशियो भी आया है, मतलब श्रम बल की भागीदारी। अब ये कितना हो गया है, बोल रहा है अड़तालीस दशमलव कहाँ है, अड़तालीस दशमलव पांच से बढ़ करके कितनी हो गई है, पचास दशमलव दो प्रतिशत, पचास दशमलव दो प्रतिशत। तो ये हमारा वो टेबल बनता है जिससे हमको ये समझ में आता है कि आखिर लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन फीमेल्स और ओवरऑल में हमारा क्या रहा रोजगारी का <clears throat> एक डेटा, है ना। अब ये देख लेते हैं, ये जो आपका डेटा आया है, अभी हम बात कर रहे हैं ना, ये त्रिमासिक की बात कर रहे हैं हम, तीन तीन महीना जो हमने अभी क्या किया है, एक वित्तीय वर्ष को तीन तीन महीनों में तोड़ा है और वहां से समझने की कोशिश की है। इसको हम बोलते हैं PLFS या फिर पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे, आवधिक श्रम बल सर्वेक्षण बोला जाता है इसको, जो होता है क्या, त्रैमासिक बुलेटिन है एक, मतलब क्वार्टरली है। इसके बारे में थोड़ा सा इंफॉर्मेशन देख लेते हैं। हर तीन तीन महीने में एनएसएसओ जो होता है, अब देखिए आपसे क्वेश्चन पूछ रहा था मैं, ये है नेशनल सैंपल सर्वे और ऑफिस या फिर राष्ट्रीय प्रतिदर्श एवं सर्वेक्षण कार्यालय, इसके द्वारा ये क्या किया गया है, अनएम्प्लॉयमेंट के आपके डेटा दिए गए हैं, जिसको हम बोलते हैं क्या, पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे या फिर आवधिक श्रम बल सर्वेक्षण। तो ये इसकी शुरुआत की गई थी 2017 में एनएसएसओ द्वारा, और इसका पहला जो संस्करण आया था ये अक्टूबर से लेकर के दिसंबर 2018 का जो था, उस समय इसका पहली बार क्या आया था, पहला संस्करण आया था। उसके बाद से अभी कंटिन्यूअसली हर तीन तीन महीने में ये क्या दिया जा रहा है, इसके डेटास रिलीज करती है एनएसएसओ। अब इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, to estimate key employment and unemployment indicators in short term intervals, in short term interval, intervals and current weekly status. ये भी क्या है, इसको भी देखते हैं, पहले उद्देश्य देख लेते हैं। प्रमुख रोजगार और बेरोजगारी संकेतकों का अनुमान लगाना अल्प अवधि अंतराल में और केवल वर्तमान रोजगार स्थिति में, है ना। मतलब करंट वीकली स्टेटस के आधार पर यह क्या करता है, आपके एम्प्लॉयमेंट और अनएम्प्लॉयमेंट के डिफरेंट इंडिकेटर्स का क्या लगता करते हैं, ये मापन करते हैं, है ना। और ये करंट वीकली स्टेटस क्या होता है, तीन महीने की जो आपके डेटा होते हैं वो बेस्ड होते हैं इस पर, ये आपका सैंपल कलेक्शन का एक तरीका है एनएसएसओ जो अपने <clears throat> पद्धतियों में अपनाता है। ये क्या करता है, जिस दिन जिस समय इसको सर्वे रिपोर्ट जारी करनी होती है उसके एक हफ्ते पहले तक जितना भी श्रम बल है उसकी एक्टिविटी को या गतिविधि को मापता है एक हफ्ते तक, और उस एक हफ्ते के आधार पर यह पूरे तीन महीने का क्या देता है, एवरेज डेटा देता है। उसी को ही हम बोलते हैं क्या, करंट वीकली स्टेटस। अब देखिए लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन क्या होता है, श्रम बल भागीदारी, ये होता है आपका labour force divided by work force into hundred. अब वर्क फोर्स क्या होता है, ये पंद्रह साल से लेकर के पैंसठ साल या फिर चौसठ साल तक के जितने भी लोग जो काम करने के इच्छुक होते हैं उन सभी को हम बोलते हैं क्या, वर्क फोर्स। अब इनमें से जो एक्चुअली काम कर रहे होते हैं उनको हम बोलते हैं लेबर फोर्स या फिर श्रम बल, जो एक्चुअली में काम कर रहे होते हैं। तो अगर मैं आपसे सिंपल सा क्वेश्चन पूछूं कि अनएम्प्लॉयमेंट क्या हो जाएगा, बेरोजगारी क्या हो जाएगी, तो ऑब्वियसली जो लोग इच्छुक हैं, जो लोग इस एज ग्रुप में भी हैं पंद्रह से चौसठ वर्षों की, जो लोग इच्छुक भी हैं कार्य करने के लिए लेकिन उनके पास में क्या नहीं है, काम नहीं है, जो एक्चुअल में काम नहीं कर रहे हैं, लेबर फोर्स का पार्ट नहीं है, वो लोग होंगे क्या, अनएम्प्लॉयड या फिर बेरोजगार। तो यहां पर हमारा क्या हो जाएगा, work force minus labour force या फिर कार्य बल माइनस श्रम बल, ये हो जाएगा आपका बेरोजगारी। अब हमको मापना क्या है, हमको मापना है कि लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन क्या है, मतलब जो श्रम बल की भागीदारी क्या है पूरे हमारे आपका कार्य बल की जनसंख्या में। तब हम इसको क्या करते हैं, आपका लेबर फोर्स जो एक्चुअली में काम कर रहे हैं उनको डिवाइड कर देते हैं उन सब से जो काम करना चाहते हैं, और इसको कर देते हैं हंड्रेड से मल्टीप्लाई। तो जो ये प्रतिशत आता है, परसेंटेज आता है, इसी को हम बोलते हैं क्या, लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन, ठीक है, या फिर श्रम बल की भागीदारी, इसी को ही बोलेंगे श्रम बल भागीदारी। और ये होता है किसके बराबर, आगे हम श्रम बल डिवाइडेड बाय कार्य बल इंटू हंड्रेड, ये होता है आपका प्रतिशत। क्लियर है इतना? चलिए आगे चलते हैं। तो ये हो गया हमारा एनएसएसओ द्वारा जो त्रैमासिक हमको अनएम्प्लॉयमेंट के डेटा आते हैं उसमें हमारा क्या स्थिति रही है वर्तमान में। तो वर्तमान में क्या हुआ है, अनएम्प्लॉयमेंट ओवर जो ऑल जो है वो घटी है 6.8 से लेकर के कितनी हो गई है, 6.7 हो गई है। महिलाओं में कितनी हो गई है, तो महिलाओं में हमारा कहाँ गया भैया टेबल, ये महिलाओं में नौ दशमलव दो प्रतिशत से घट करके आठ दशमलव पाँच प्रतिशत हो गई है। और लेबर फोर्स का पार्टिसिपेशन कितना हो गया, पचास दशमलव दो प्रतिशत से लेकर के अड़तालीस दशमलव पाँच प्रतिशत तक घट गया है। ठीक है, चलिए अब अगला जो हमारे पास में रिपोर्ट है ये है आपका माइक्रोसॉफ्ट और लिंक्डइन के द्वारा संयुक्त रूप से जारी। ये माइक्रोसॉफ्ट और लिंक्डइन के द्वारा जारी रिपोर्ट है और इसका नाम क्या है, वर्क ट्रेंड रिपोर्ट, कार्य रुझान रिपोर्ट, वर्क का ट्रेंड 2024 ऑन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। मतलब विश्व में कितने लोग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को अपने काम में अपना रहे हैं, इसके ऊपर इन्होंने क्या दिया है, एक रिपोर्ट जारी किया है जिसमें इन्होंने बोला है पूरे दुनिया के 75% जो कार्य बल है या फिर श्रम बल है जो काम कर रहा है उनमें से 75% लोग, बहुत बड़ा डेटा है ये, 75% लोग क्या कर रहे हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज कर रहे हैं अपने काम में। और इन्होंने ये भी बताया है कि जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज करने वाले लोग हैं उनकी संख्या पिछले छह महीनों में दुगनी हो गई है, मतलब डबल हो गए हैं ये लोग। तीसरा जो इसमें इन्होंने बताया है 90% ऑफ एआई यूजर्स जो हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के आपके यूजर्स जो हैं वो इसका यूज करते हैं टाइम बचाने के लिए, to save time and to keep up the competition, मतलब प्रतिस्पर्धा में कंटिन्यूअसली बने रहने के लिए एआई का क्या कर रहे हैं, ये उपयोग कर रहे हैं। तो ये डेटा आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, जिसको जारी करने वाली संस्थान कौन है, माइक्रोसॉफ्ट और लिंक्डइन है, और इसका नाम क्या है, वर्क ट्रेंड रिपोर्ट 2024। एक काम कीजिएगा, इसको हिंदी में भी लिखिएगा, work trend report, work trend report. ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अगला हम आते हैं, हमारे जो रिपोर्ट्स थे वो हमारे पास कंप्लीट हो गए हैं, इंपॉर्टेंट रिपोर्ट इस हफ्ते के। ऐसे हमारे पास में पूरे महीने के कंटिन्यूअसली रिपोर्ट्स आते रहेंगे, तो आप लोग कंटिन्यूअसली हमसे जुड़े रहेंगे। ठीक है, आगे चलते हैं। अब देखते हैं पर्सन्स इन न्यूज, मतलब ऐसे लोग जो हाल फिलहाल में समाचार में बने रहे हैं या फिर चर्चित रहे हैं। सबसे पहली है मालती जोशी।
इन्हों इनका हाल फिलहाल में ही इनका निधन हो गया है और ये भारत की एक बहुत प्रख्यात रिनोन्ड एक क्या रही हैं, नॉवलिस्ट रही हैं, जो नॉवेल्स लिखती थी और एसेइस्ट रही हैं, यानी कि उपन्यासकार रही हैं और निबंधकार रही हैं। 2018 में इन्हें क्या दिया गया था? पद्मश्री दिया गया था। तो आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है, मालती जोशी का संबंध किस क्षेत्र से है? खेल के संबंध से है, कला के क्षेत्र से है, साहित्य के क्षेत्र से है या साइंस के क्षेत्र से है? ये क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है। अगला है हमारे पास में, अगली जो है वो है आईपीएस इदाशिशा नोंगरांग। ये मेघालय की पहली डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस बन गई है। एक राज्य का जो सर्वोच्च पुलिस अधिकारी होता है, जिन्हें हम डायरेक्टर जनरल डीजीपी बोलते हैं, डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस, है ना, वो बन गई है कहाँ की? मेघालय की। और मेघालय में पहली महिला है जो इस शीर्षस्थ पुलिस के <clears throat> पद पर पहुंचने वाली पहली महिला है। तो she creates history by becoming the first women director general of police of Meghalaya. ये जो है ये उन्नीस सौ बयानवे की एक आईपीएस ऑफिसर हैं और इन्होंने एल आर बिश्नोई को रिप्लेस करके ये पद पाया। मतलब रिप्लेस करके मतलब क्या है, पहले जो डीजीपी थे मेघालय के वो कौन थे? एल आर बिश्नोई थे इनसे पहले, और इनके बाद में इदाशिशा नोंगरांग जी को क्या बनाया गया है, यहाँ का डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस बनाया गया है। और सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है वो है ये खासी अनुसूचित जनजाति से क्या करती हैं, बिलोंग करती हैं। मतलब खासी ट्राइब्स जो मेघालय की एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्राइब है, है ना, वहां से उस ट्राइब से बिलोंग करती हैं कौन? ये आईपीएस इदाशिशा नोंगरांग। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। सुबोध कुमार, ये तीसरे व्यक्ति हैं सुबोध कुमार। हाल ही में इन्हें आयुष मंत्रालय के निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। तमिलनाडु के 2010 बैच के आईएएस ऑफिसर हैं। अब आयुष की बात आ रही है तो आप लोगों को आयुष का फुल फॉर्म याद होना चाहिए, बेसिक जीएस का आपके पार्ट है, फिर भी हम यहाँ पर एक देख लेते हैं। ए से आयुर्वेदा, वाई से योगा एवं नेचुरोपैथी, यू से यूनानी, एस से सिद्ध और एच से होम्योपैथी। आगे चलते हैं। कमला बेनीवाल, कमला बेनीवाल का भी हाल फिलहाल में निधन हो गया है और इन्होंने भी अपने समय में इतिहास रचा था और ये राजस्थान की पहली महिला मंत्री बन गई थी। पहली महिला मंत्री राजस्थान की थी कौन? कमला बेनीवाल। इन्होंने राजस्थान की विधायिका में अपनी सेवाएं उन्नीस सौ सत्तावन से लेकर के 1977 तक दी है। उसके बाद 1977 से 1980 तक ये रही हैं त्रिपुरा की राज्यपाल और उसके बाद में ये गुजरात की राज्यपाल रही हैं उन्नीस सौ चौरासी से लेकर के उन्नीस सौ तक, ठीक है। आगे चलते हैं। <clears throat> इसके बाद में हमारे पास में कुछ ऐसे प्लेसेस हैं, चर्चित स्थल हैं जो इस हफ्ते कंटिन्यूअसली आपके किसमें बने रहे हैं, current affairs के सेक्शन में बने हुए हैं या फिर न्यूज में बने हुए हैं। तो इनके बारे में देख लेते हैं। पहला है चाबहार फोर्ट, चाबहार पोर्ट, माफ कीजिएगा फोर्ट नहीं है, ये पोर्ट है, बंदरगाह है। और ये कहां पर है? ये है आपका ईरान में। ये ईरान का एकमात्र समुद्री बंदरगाह है, द ओनली ओशियानिक क्या है ये, पोर्ट ऑफ ईरान है। और इसका क्या हुआ है, अच्छा चलिए पहले देखते हैं हमारे पास में आखिर डेटा क्या है। तो India and Iran signed a 10 year contract for operating the Chabahar port in Iran. तो ये जो चाबहार पोर्ट है, चाबहार पोर्ट है, इसको बंदरगाह है, इसके संचालन के लिए 10 साल का हमने करार किया है। किसके साथ में? ईरान के साथ में, अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं। और ये जो हस्ताक्षर हुआ है ये किनके किनके बीच हुआ है? भारत की इंडिया पोर्ट्स ग्लोबल लिमिटेड और ईरान की पोर्ट एंड ईरान के पोर्ट एंड मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन, इन दोनों के बीच में ये करार हुआ है। अब देख लेते हैं कि ये चाबहार पोर्ट है कहां पर। तो ये सिस्तान और बलोचिस्तान जो प्रोविंस है आपका ईरान का, वहां के मरकान कोस्ट में गल्फ ऑफ ओमान में है या फिर ओमान की खाड़ी में स्थित है, है ना। तो यहां से देखिए आपके कितने सारे सवाल बनेंगे। सबसे पहला तो आपसे यही पूछा जाएगा कि चाबहार फोर्ट आखिर कहाँ है, तो ये आपको पता होना चाहिए बलोचिस्तान और सिस्तान नामक प्रोविंस में है या फिर <clears throat> प्रांतों में है। मरकान नामक एक क्या है, खाड़ी है, जहां पर खाड़ी कौन सी है, आ, ओमान की खाड़ी है, है ना। या फिर आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लेगा ओमान की खाड़ी कहां पर स्थित है या फिर मरकान कोस्ट कहां पर है, है ना। ये सारे क्वेश्चन यहां से बनेंगे ही बनेंगे। अब ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है चाबहार पोर्ट। हाल ही में आज ही न्यूज आया है कि कल ईरान के जो राष्ट्रपति रहे हैं उनका और वहां के विदेश मंत्री दोनों का ही एक बहुत दुखद निधन हो गया है हेलीकॉप्टर क्रैश में। रईसी नाम था उनका, ईरान के जो प्रेसिडेंट थे, और जो प्रेसिडेंट हैं और जो विदेश मंत्री हैं उनका बहुत बड़ा योगदान था हमारे लिए इस चाबहार पोर्ट को डेवलप करने और हमें इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी देने के लिए। लेकिन बहुत दुखद है कि ये जो आपका चाबहार पोर्ट का 10 साल का कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ है उसके महज 4-5 दिनों के अंदर ही इन दोनों का देहांत हो गया एक हेलीकॉप्टर क्रैश में। हालांकि फिलहाल हम आते हैं वापस, हमारे लिए चाबहार पोर्ट क्यों इंपॉर्टेंट है। तो India signed a memorandum of understanding for development of Chabahar port Chabahar port in May 2015। तो 2015 में ही सबसे पहले हमने क्या कर लिया था, एक एमओयू साइन कर लिया था, समझौता ज्ञापन हस्ताक्षर कर लिए थे ईरान के साथ में कि हम चाबहार पोर्ट को क्या करना चाहते हैं, विकसित करना चाहते हैं। उसके बाद मई 2016 में क्या हुआ, इंडिया ईरान एंड अफगानिस्तान, ध्यान दीजिएगा, India Iran and Afghanistan signed a tri-, trilateral agreement to establish the international transport and transit corridor, Chabahar agreement. तो ये चाबहार एग्रीमेंट क्या है, आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन आएगा Mains में। इस बार का जो लोग Mains दिला, दिला रहे हैं, <clears throat> माफ कीजिएगा, इस बार का जो लोग Mains दिला रहे हैं उनके लिए ये क्वेश्चन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये चाबहार एग्रीमेंट क्या है, <clears throat> है ना, तो ये है एक त्रिपक्षीय समझौता है, ट्राइलैटरल एग्रीमेंट है to establish international transport and transit corridor, या फिर <clears throat> अंतरराष्ट्रीय परिवहन और <clears throat> पारगमन गलियारे का एक क्या किया गया है, गठन किया गया है, जिससे कि इंडिया, ईरान और अफगानिस्तान त्रिपक्षीय एक समझौता निर्मित होता है। और ये समझौता क्यों किया गया था? ताकि एक अल्टरनेटिव ट्रेड रूट मिल सके हमको, एक वैकल्पिक व्यापार मार्ग मिल सके। हम हमेशा से ही भारत जो है वो अपने सेंट्रल एशिया और अफगानिस्तान साइड के जो भी यूरोप है उन सभी से ट्रेड करने के लिए बहुत ज़्यादा निर्भर हो जाता है। किस पर? पाकिस्तान, क्योंकि उसे पाकिस्तान के माध्यम से ही सेंट्रल एशिया पहुंचा जाया जाता। लेकिन क्योंकि ईरान के चाबहार पोर्ट में अब हम लोगों को क्या मिल गया है, एक एग्रीमेंट हो गई है कि भाई हम आपके पास तक सामान लेकर के आएंगे, वहां पर स्टोरेज की व्यवस्था हो गई, फिर वहां से हम चाहे रेल के माध्यम से हो या रोड के माध्यम से हो या फिर प्लेन के माध्यम से हो, हम अपना सामान कहाँ तक पहुंचाएंगे, यूरोप तक, सेंट्रल एशिया, मिडिल ईस्ट जिनको कहा जाता है, वहां तक पहुंचाएंगे, है ना। तो यहां पर से हमको पाकिस्तान के ऊपर जो हमारी डिपेंडेंसी थी वो हमारी खत्म हो जाती है। और साथ ही वही जो सेंट्रल एशिया, यूरोप और आपका ईरान अफगानिस्तान वाला पूरा एरिया है, उनकी भी डिपेंडेंसी खत्म हो जाती है पाकिस्तान के ऊपर। अब वो डायरेक्टली हमसे क्या कर सकते हैं, ट्रेड कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं हमारा एक बहुत बड़ा हिस्सा जो पाकिस्तान को जाता था एक, अ, परमिट लेने के लिए, परमिशंस लेने के लिए या फिर कस्टम्स टैक्स पे करने के लिए, वो सारी चीजें यहाँ पर बचेंगी। तो कहीं ना कहीं ओवरऑल हमारा जो एक विदेश नीति होती है कि हमें अपनी डिपेंडेंसी किसी पर भी ज्यादा नहीं रखनी है, उसमें कमी आई है इस चाबहार पोर्ट के कारण, ठीक है। तो ये हो गया Chabahar offers an alternative route that bypasses Pakistan. तो वैकल्पिक व्यापार मार्ग मिलता है। ऐतिहासिक रूप से अफगानिस्तान और मध्य एशिया तक भारत की पहुंच काफी हद तक पाकिस्तान के पारगमन मार्गों पर निर्भर रही है।
चाबहार एक ऐसा मार्ग प्रदान करता है जो पाकिस्तान को बाईपास कर सकता है, है ना। इसके बाद में port also boost India's access to Iran, the key gateway to international north south transport corridor. International north south sport transport corridor that has sea, rail, road and routes between India, Iran, Russia, India, Iran, Russia, Europe and Central Asia, है ना। तो ये हो क्या रहा है, अगली वीडियो में मैप के माध्यम से इसको समझेंगे हम लोग। जो Russia, Europe, Iran, Central Asia है, सेंट्रल एशिया मतलब कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, किर्गिस्तान, उज्बेकिस्तान, अफगानिस्तान, ये वाला जो पूरा एरिया है, इनके बीच में एक उत्तर से दक्षिण तक, मतलब उत्तर से दक्षिण तक एक क्या बनाया जा रहा है, परिवहन गलियारे का निर्माण किया जा रहा है, जिसका एक बहुत बड़ा क्या है, की पॉइंट है कौन, ईरान। की पॉइंट है क्या, ईरान, है ना। तो हमारे संबंध ईरान से बेहतर होते जा रहे हैं, तो इसलिए हमारे लिए ये पोर्ट और भी ज्यादा क्या हो जाता है, इंपॉर्टेंट हो जाता है। आगे चलते हैं बद्रीनाथ। अब बद्रीनाथ भी हाल फिलहाल में कंटिन्यूअसली न्यूज में बना हुआ है। क्यों बना हुआ है? क्योंकि यहाँ पर पिछले रविवार को यानी कि 12 मई को तीर्थ यात्रा के लिए बद्रीनाथ भगवान के क्या कर दिए गए हैं, कपाट खोल दिए गए हैं। आप लोग ये बताएंगे बद्रीनाथ जो धाम है वो किस भगवान को समर्पित है। जब तक हम वहां पर पहुंचते हैं तब तक आप बताएंगे कि बद्रीनाथ जो धाम है वो किस भगवान को समर्पित है, ठीक है। तो देख लेते हैं यहाँ पर क्या है। 12 मई को रविवार को तीर्थ स्थान तीर्थ यात्रा के लिए खोला गया है। बद्रीनाथ के कपाट खुलते ही चार धाम यात्रा जो है उत्तराखंड की चार धाम परियोजना के तहत उसका भी शिलान्यास हो गया है, उसका भी शुरुआत हो गई है। और ये जो चार धाम है ये कौन कौन से हैं, गंगोत्री, यमुनोत्री, केदारनाथ और बद्रीनाथ है। अब ये जो आपका बद्रीनाथ है वो कहाँ पर है, इसका लोकेशन देख लेते हैं। ये है आपका चमोली डिस्ट्रिक्ट में, और कहाँ पर, अलकनंदा रिवर के आपके बैंक्स में, मतलब तट पर, अलकनंदा के तट पर। और ये it is dedicated to Lord Vishnu, ये विष्णु को क्या है, समर्पित एक धाम है बद्रीनाथ, ठीक है। तो ये जो चार धाम की यात्रा होती है ये शुरुआत होती है इसकी यमुनोत्री से। ऐसा माना जाता है कि अगर इसे क्लॉकवाइज किया जाए कंप्लीट, यानी कि यमुनोत्री, गंगोत्री, उसके बाद केदारनाथ और बद्रीनाथ, जब आप इस चक्र में इस पूरी चार धाम यात्रा को करते हैं तो आपको किसकी प्राप्ति होती है, भगवत मार्ग की प्राप्ति होती है या फिर कैवल्य की प्राप्ति होती है, ऐसा माना जाता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। <clears throat> इसके बाद में हम देख लेते हैं ये जो चारों धाम है इनके बारे में कुछ बेसिक इंफॉर्मेशंस। यमुनोत्री कहाँ पर है? उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट में है, यमुना नदी के किनारे है और it is dedicated to goddess Yamuna, मतलब यमुना देवी को समर्पित ये मंदिर है। कहाँ है? उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट में है। गंगोत्री कहाँ पर है? ये भी उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट में है और ये किसको डेडिकेटेड है? गंगा माता को, गंगा माँ को है। इसके बाद में केदारनाथ, केदारनाथ कहाँ पर है? ये रुद्रप्रयाग में है, रुद्रप्रयाग डिस्ट्रिक्ट में है और ये किसको डेडिकेटेड है? लॉर्ड शिवा को डेडिकेटेड है। अब आप लोग यहाँ पर एक सवाल का और जवाब देंगे, रुद्रप्रयाग में किन किन नदियों का संगम होता है? इसका जवाब आप लोग तुरंत कमेंट सेक्शन में देंगे कि रुद्रप्रयाग में किन किन नदियों का क्या है, संगम है। ठीक है, उसके बाद में फाइनली जो बद्रीनाथ है ये कहाँ है? ये बद्रीनाथ, बद्रीनारायण विष्णु को क्या है, समर्पित है। ठीक है, आगे चलते हैं। <clears throat> अगला जो हमारा टॉपिक है वो क्या है? स्पोर्ट्स का सेक्शन है। अब स्पोर्ट्स में भी हाल फिलहाल में पिछले हफ्ते जो कुछ भी आपकी चीजें हुई हैं उनको हम थोड़ा सा देख लेते हैं। सबसे पहला है इटालियन ओपन या फिर इटालियन ओपन। सबसे पहले तो आपसे सवाल ऐसा ही पूछा जाएगा तो ये किस चीज से संबंधित है? ये संबंधित है किस खेल से? तो ये खेल है कौन सा आपका? टेनिस। और इटालियन ओपन 2024 का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है ईगा स्वायतिक ने। ईगा स्वायतिक ये कहाँ की रहने वाली हैं? ये पोलैंड की रहने वाली हैं, एक पॉलिश टेनिस प्लेयर है। वर्तमान में विश्व की नंबर वन है और यहाँ करियर का इन्होंने कौन सा नंबर का खिताब जीता है? 21वां खिताब जीता है, twenty first title of her career. ठीक है, इसके बाद में हमारे पास में इलोडा कप आ जाता है। तो सबसे पहले ये इलोडा कप जो है ये किससे संबंधित है? तो ये बॉक्सिंग से संबंधित है। कहां पर हाल फिलहाल में हुआ 2024 में? तो ये हुआ कजाकिस्तान में। और यहाँ पर वर्ल्ड चैंपियन बॉक्सर हमारी इंडिया की जो दो रही हैं उन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। ये हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। साल भर होने वाले एग्जाम्स में ये क्वेश्चन कहीं ना कहीं आपसे क्या होगा, रूबरू जरूर होगा, है ना। तो एक जो हमारी वर्ल्ड चैंपियन बॉक्सर है उनका नाम क्या है? निखत जरीन। बहुत इंपॉर्टेंट नाम, चार स्टार्स बना लीजिए इसमें, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है क्या? निखत जरीन। और दूसरा नाम है मीनाक्षी। इन दोनों ने ही इलोडा कप में क्या जीता है? दो गोल्ड मेडल जीते हैं। इसके अलावा हमारे पास दो सिल्वर मेडल्स भी आए हैं, एक अनामिका ने जीता है, दूसरा किसने जीता है? मनीषा ने जीता है। और ये चार मेडल्स के अलावा, दो गोल्ड दो सिल्वर के अलावा आठ ब्रोंज मेडल भी आए हैं, कांस्य पदक भी जीते हैं हमने। तो अगर आपसे पूछा जाए कि इलोडा कप कहाँ हुआ तो आपको बताना है कजाकिस्तान में हुआ। और ये कौन से खेल से संबंधित है? तो ये बॉक्सिंग खेल से संबंधित है। इसमें हमारा टोटल मेडल कितना मिला हमको, कुल पदक कितने मिले? तो बारह मिले। स्वर्ण कितने? दो, रजत कितने? दो, और कांस्य कितने? आठ। इसके बाद में आपसे पूछा जाएगा किसने जीता है स्वर्ण, तो निखत जरीन और मीनाक्षी, इन दोनों ने क्या जीता है?
गोल्ड मेडल जीता है। इसके बाद में हमारे पास थाईलैंड ओपन है। ये देखिए, ये सवाल ऐसे होते हैं ना, वाइल्डली आपसे क्या कर लेगा, अभी जो एकदम हाल फिलहाल में एग्जाम होंगे महीने दो महीने के अंदर, उसमें आप लोगों को दे देगा एक तरफ इटालियन ओपन, इलोडा कप, तीसरा दे देगा थाईलैंड ओपन, दूसरी तरफ में आपको दे देगा क्या, स्पोर्ट्स के नाम, खेल के नाम, और आपको बोल देगा मैच द फॉलोइंग करने के लिए। इसलिए हमारे current affairs जो हैं हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो ये जो थाईलैंड ओपन है, अब ये किस चीज से संबंधित है, कौन से स्पोर्ट्स से, तो ये है बैडमिंटन से संबंधित। और यहाँ पर जो हमारे स्टार बैडमिंटन प्लेयर्स हैं इंडिया के, सात्विक साईराज, रैंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी, इन दोनों ने ये खिताब अपने नाम कर लिया है। और ये खिताब कौन सा है, थाईलैंड ओपन 2014, सॉरी 2024। और ये इनका दूसरा वर्ल्ड टाइटल है। इसी साल 2024 में ही इन्होंने फ्रेंच ओपन भी जीता है, फ्रेंच ओपन जीता है जो बैडमिंटन से संबंधित है, है ना। तो इसी साल इनके दो क्या हो गए हैं, दो इनके वर्ल्ड टाइटल्स इन्होंने जीत लिया है। चौथे हमारे पास में आ गए हैं जो स्पोर्ट्स सेक्शन से इंपॉर्टेंट है, वो है Indian table table tennis team for para Paris Olympic. Paris Olympic के लिए भारतीय टेबल टेनिस की टीम हम हमने घोषित कर दी है, जिसका जो नेतृत्व है वो करेंगी मणिका बत्रा। और यही मणिका बत्रा है जिन्होंने हमारे भारत का गौरव बहुत ऊंचा कर दिया है, क्योंकि ये भारत से टेबल टेनिस की पहली ऐसी खिलाड़ी बन गई हैं जो वर्ल्ड के टॉप 25 रैंकिंग्स में अपना नाम दर्ज करा दी है। और इनका रैंक हो गया है अभी फिलहाल कौन सा, वर्ल्ड 24 नंबर, दुनिया के 24वें सबसे महान टेबल टेनिस की खिलाड़ी बन गई है कौन, मनिका बत्रा। और पूरी दुनिया में टॉप 25 रैंकिंग पाने वाली एकमात्र देश की ये क्या हो गई है, टेबल टेनिस की प्लेयर हो गई हैं। और यही नेतृत्व करेंगे किनके साथ में, अचंत शरद कमल के साथ में। अचंत शरद कमल के साथ में ये नेतृत्व करेंगी पेरिस में जो ओलंपिक होने वाला है उसमें हमारी टेबल टेनिस टीम का। और ये टेबल टेनिस टीम कौन कौन है, विमेन में है मणिका, श्रीजा और अर्चना। इसके बाद में दो और फीमेल को क्या किया गया है, रिजर्व में रखा गया है, सत्यान और अनिका। मैं प्रोनाउंसिएशन के लिए क्षमा मांगूंगा। तो इन दोनों को रिजर्व रिजर्व में रखा गया है। इसके बाद में आपके पास शरद कमल, हरमन, हरमीत और मानव, ये तीन हमारे पास में कौन है, मेल प्लेयर्स हैं जो पेरिस में हमारा नेतृत्व करेंगे। इसके बाद में पांचवें जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं वो है सुनील छेत्री। हाल ही में इन्होंने अपना रिटायरमेंट घोषित किया है, किससे, इंटरनेशनल फुटबॉल से। ये 39 years old football player from India announced his retirement from international football. ये सब के फेवरेट, हम सब के फेवरेट। आप किसी से भी अगर पूछेंगे भारत में कौन सा फुटबॉल प्लेयर अच्छा लगता है, वो छूटते ही बोलता है कि मुझे सुनील छेत्री पसंद है, है ना। तो क्यों पसंद है? क्योंकि इनके अचीवमेंट्स इतने शानदार हैं। अगर इंडिया की फुटबॉल को इन्होंने विश्व पटल पर किसी ने रखा है तो वो रखा है किन्होंने? इन्होंने ही, सुनील छेत्री ने। 2011 में इन्हें अर्जुना अवार्ड दिया गया, 2019 में इन्हें पद्मश्री दिया गया और 2021 में खेल रत्न अवार्ड दिया गया। और ये आप लोगों के लिए बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि सुनील छेत्री एकमात्र ऐसे फुटबॉलर हैं जिन्हें खेल रत्न सम्मान दिया गया है। एकमात्र ऐसे फुटबॉलर हैं जिन्हें खेल रत्न सम्मान से सम्मानित किया गया है। और इन्होंने क्या कर दिया है, अपना रिटायरमेंट फ्रॉम इंटरनेशनल फुटबॉल क्या कर दिया है, घोषित कर दिया गया है। इनकी जो और ख्यातियां हैं, ये seven times player of the year बने हैं, सेवन टाइम्स, सात बार। किसके? इंडिया इंडियन फुटबॉल फेडरेशन के, है ना। तो अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के सात बार खिलाड़ी ऑफ द ईयर बने हैं, वर्ष के मतलब प्लेयर ऑफ द ईयर बने हैं। और इनके ऊपर सबसे बड़ी बात तो यह है कि एक डॉक्यूमेंट्री फीफा ने सेटअप किया है, एक डॉक्यूमेंट्री इनके ऊपर बनाई गई है फीफा के द्वारा, जिसको बोला जाता है कैप्टन फैंटास्टिक नाम है उस डॉक्यूमेंट्री का। मैं आप सभी से अनुरोध करूंगा आप सभी फीफा की साइट में जा करके ये डॉक्यूमेंट्री जरूर देखें। कैप्टन फैंटास्टिक नाम है इस डॉक्यूमेंट्री का जिसको फीफा ने बनाया है। और ये दुनिया के तीसरे नंबर के सबसे ज्यादा गोल करने वाले फुटबॉलर भी हैं। दुनिया के तीसरे सबसे ज्यादा गोल करने वाले फुटबॉलर, नंबर वन पे है रोनाल्डो, दूसरे नंबर पे है मेसी और तीसरे नंबर पर है सुनील छेत्री। रोनाल्डो ने 205 मैचेस में 128 गोल किए हैं, मेसी ने 180 मैचेस खेले हैं और 106 गोल्स किए हैं। सुनील छेत्री ने 150 मैचेस में चौरानवे गोल्स किए हैं और ऐसे ये बन जाते हैं दुनिया के तीसरे सबसे ज्यादा गोल करने वाले क्या व्यक्ति। छठवीं हमारे पास में जो है वो है के एम दीक्षा। ये 19 साल बाद इन्होंने नेशनल रिकॉर्ड तोड़ा है 1500 मीटर दौड़ में। 1500 मीटर आपके रेस में 19 साल बाद, 19 साल बाद रिकॉर्ड तोड़ा है किसने? के एम दीक्षा ने। और ये रिकॉर्ड इन्होंने तब तोड़ा जब ये लॉस एंजलिस में एक कंपटीशन में पार्ट ले रही थी, जिसमें इन्हें थर्ड पोजीशन हासिल हुई है। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये हमारे बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट जो छत्तीसगढ़ का है वहां से हैं। तो ये हमें इनके बारे में और डिटेल में देखना होगा, किसमें, छत्तीसगढ़ के current affairs में, कहाँ से हैं, कहाँ तक पढ़ाई करी है, कौन से स्कूल से पढ़ाई करी है। हालांकि ये सारी चीजें बहुत ज्यादा मायने नहीं रखती, लेकिन क्योंकि हमारे देश का क्या करा है इन्होंने, मान सम्मान बढ़ाया है, इसलिए हमें इनके बारे में थोड़ा सा इंफॉर्मेशन होना जरूरी है। तो ये क्या करा है इन्होंने, 1500 मीटर रेस में नेशनल रिकॉर्ड तोड़ा है। कितने सालों बाद? 19 सालों बाद। और ये कहाँ से आती हैं? बिलासपुर से आती हैं, छत्तीसगढ़ से। और ये जो आपका 19 साल पहले का रिकॉर्ड था, ये एशियन गेम्स में बनाया गया था।
सुनीता रानी द्वारा, जिसे हर हर मिलन ने क्या किया था, तोड़ दिया था 2021 में छठ साठवें ओपन नेशनल एथलेटिक्स कंपटीशन में, और इस हर मिलन का क्या कर दिया है, रिकॉर्ड फिर से तोड़ दिया है के एम दीक्षा ने। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। रविंद्र जडेजा, अब ये भी व्यक्ति हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और खासकर Mains के लिए ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, जो अभी Mains दिलाने वाले हैं उन लोगों के लिए। क्यों इंपॉर्टेंट हो जाते हैं देखते हैं। ये है चेन्नई सुपर किंग्स के एक क्या है प्लेयर है, जो become third player to lose a wicket by the rule of obstructing the field. मतलब ऑब्स्ट्रक्टिंग द फील्ड के नियम से अपना विकेट गंवाने वाले ये भारत के आईपीएल के तीसरे व्यक्ति बन गए हैं। इसके पहले सन 2013 में यूसुफ पठान और 2019 में अमित मिश्रा ने ऐसे में क्या किया था, अपना विकेट गंवाया था। इस रूल से होता क्या है, ये आप लोगों के लिए दो और चार नंबर के क्वेश्चन बन सकते हैं यहाँ से, है ना, दो और चार नंबर के खेल के यहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं। इसमें क्या होता है, in this rule if batsman disturbs the fielder और the ball he is said to have lost his wicket. इस नियम के तहत अगर बल्लेबाज फील्डर या गेंद को परेशान करता है तो माना जाता है कि उसे अपना विकेट खो दिया है या फिर उसे आउट घोषित कर दिया जाता है। तो ऐसा होने वाले रविंद्र जडेजा 2024 में तीसरे व्यक्ति बन गए हैं। इसके पहले 2019 में कौन थे? अमित मिश्रा, और 2013 में कौन? यूसुफ पठान। तो ये तीन व्यक्ति ऐसे हैं जिन्होंने क्या किया है, अपना विकेट लूज किया है by the rule of obstructing the field. तो यहां खत्म होता है हमारे इस हफ्ते का क्या current affairs, किससे संबंध में, राष्ट्रीय और अंतरराष्ट्रीय संबंधों में। कल हम इन्हीं के ऊपर में लेकर के आएंगे आपके पास में एमसीक्यू सीरीज। उसके बाद अगले सोमवार को हम लेकर के आएंगे इस हफ्ते में होने वाली जितनी भी छत्तीसगढ़ में प्रमुख घटनाएं होंगी उसके ऊपर सब्जेक्टिव वीडियो। मंगलवार को हम छत्तीसगढ़ के उसी सब्जेक्टिव वीडियो से संबंधित एमसीक्यू, फिर बुधवार को हम ऐसे ही राष्ट्रीय और अंतरराष्ट्रीय वीडियो, और फिर से गुरुवार को उसके संबंध में क्या एमसीक्यू सीरीज। इससे पूरी तरह से आप लोगों का जो current affairs का जर्नी है वो एक्सेल होगा और जितने भी सीरियस कैंडिडेट्स हैं वो अपने एग्जाम में ऑप्टिमम परफॉर्मेंस दे पाएंगे। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।